ये गुजिया नहीं, गुजिया समझने की भूल मत कीजिएगा। गुजिया के शेप में मैंने aloo patties बनाए हैं जो काफ़ी अच्छी बनी है और काफ़ी टेस्टी भी है। तो चलिए वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मैंने पैन में तेल गरम करके क्रश किया हुआ धनिया, अदरक, हरी मिर्च और प्याज भूनेंगे। साथ ही बेसिक मसाले लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, कुटी काली मिर्च, जीरा पाउडर और चाट मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच पानी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से हम भून लेंगे। पानी डालने से ये मसाले जलेंगे नहीं, इसलिए एक चम्मच पानी डालना ज़रूरी है। तो इस तरह से डालकर हम इसे भूनेंगे और फिर इसके भून जाने के बाद हम बॉइल्ड आलू जिसे मैंने क्रश करके रख लिया है इसे डालेंगे और इसे भी हम दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से मिक्स करते हुए भूनेंगे ताकि मसाला और आलू एक साथ अच्छी तरह से मिक्स होकर तैयार हो जाए। इसे तैयार करके रख लेंगे। अब मैदा को मैंने नमक, थोड़ा सा तेल और मंगरेला डालकर गूंद लिया था। इसके तीन हम इस तरह से पेड़े बनाएंगे और इसे बेल लेंगे। तीनों रोटी को हम एक साइज के बेल लेंगे, पतले पतले, बिल्कुल पतले, चपाती से भी पतले। अब मैदा और घी को मैंने एक साथ मिलाकर रख लिया था, उसे इस तरह से रोटी के ऊपर डालेंगे और सूखा मैदा थोड़ा सा छिड़केंगे। दूसरी रोटी इसके ऊपर डालेंगे और इसमें भी मैदा और घी का पेस्ट हम डालेंगे और सूखा आटा यानी मैदा इसमें भी छिड़केंगे और तीसरी रोटी भी इसके ऊपर हम डाल देंगे। तीसरी रोटी डालने के बाद अच्छी तरह से इस तरह से हम इसे जमाएंगे और इसको बेलन से बेलकर बड़ा कर लेंगे। जब ये अच्छी तरह से बिल जाए, इसे हम आधी आधी इंच के दूरी पर इस तरह से लंबे लंबे स्ट्रिप्स काट लेंगे। तो पूरे जब कट जाए तब हम क्या करेंगे, इसके तीन तीन स्ट्रिप्स इस तरह से हाथों में उठाएंगे और इसे इस तरह से मेड़ देंगे। मेड़ने के बाद ऐसे करके इसका गोल सा पेड़ा बना लेंगे, जैसे लच्छा रोटी बनाते हैं, लच्छा पराठा बनाते हैं, उस तरह से, इस तरह से। और इस तरह से बनाने के बाद सारे को हम हल्के हाथों से इस तरह से बेलन में से बेल लेंगे ताकि इसके जो परतें होंगी वो अच्छी तरह से खुल के आएंगे। तो सारे को बेलने के बाद हम इसमें मसाला आलू जिसे बनाकर रखा था इसको डालेंगे बीच में और इसके चारों ओर पानी उंगली से डालकर इसको एक साइड से उठाकर दूसरे साइड में इस तरह से करके चिपका देने हैं, जैसे गुजिया बनते हैं। इसे फोर्क से या फिर हाथ से ही इस तरह से अच्छी तरह से दबाकर सील कर लेंगे ताकि ये तलते समय निकले ना। तो इस तरह से करके हम सारे को रखेंगे और लो गरम तेल में इसे हम डालते जाएंगे। इस तरह से डालेंगे और इसे हम हिलाते हुए उलट पुलट करके लो फ्लेम में ही इसे कम से कम 8 से 10 मिनट लगते हैं, ताकि ये करारा भी हो जाता है, क्रिस्पी भी हो जाता है और इसके परतें खुलने लगती है। तो 8 से 10 मिनट तक इसे लो फ्लेम में हमें फ्राई कर लेने हैं उलट पुलट करके, और जब ये कलर बदल ले तो फिर इसे हम बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरह से मैंने निकाल लिया है। तो ये देखिए प्लेट में मैं निकाल रही हूँ। ये कितने अच्छे ये लगते तो गुजिया है देखने में, लेकिन ये गुजिया है नहीं। गुजिया के शेप में हम इसे aloo patties बनाकर तैयार किए हैं। ये देखिए इसकी परतें बहुत खूबसूरत देखने में बनकर तैयार हो गया है, काफ़ी क्रिस्पी है और अंदर के आलू मसाले का तो कहना ही क्या, एक बार खाएंगे तो बार-बार बनाने का मन करेगा। तो ये अंदर देखिए, इसको तोड़ के मैंने दिखाया। अगर वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ये मैंने सर्व कर लिया है इसे ग्रीन चटनी या लाल चटनी किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलेंगे इसी तरह की नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank.